क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि एक नन्ही सी तितली ने हमें प्रोत्साहित किया और हमने एक छोटा सा ड्रोन बना डाला। इसका सबसे पहला प्रयोग बॉर्डर सर्विलांस के लिए किया गया। एडवांस देशों ने इलेक्ट्रॉनिक प्रयोग कर ड्रोन को हथियार के रूप में प्रयोग किया। इसकी मारक क्षमता और सटीक बना ली। छोटे देशों के पास न तो इतना धन है और न ही टेक्नोलॉजी। यूक्रेन वार सीन देखकर हम भ्रमित हो जाते हैं, लगता है ये वीडियो गेम चल रहा है, लेकिन ये साक्षात मॉडर्न टेक्नोलॉजिकल वार है। अब लड़ाइयाँ वार गेम की तरह ही लड़ी जाएंगी। इस वार गेम का सबसे खतरनाक हथियार होगा ड्रोन, सस्ता भी घातक भी। इसके दो तरह के प्रयोग है, कंस्ट्रक्टिव व डिस्ट्रक्टिव। हम दोनों तरह के प्रयोग करने की तैयारी में है। मौसम की निगरानी, भविष्यवाणी, यातायात निगरानी, राहत और बचाव कार्य, खेती, फोटोग्राफी आदि में ड्रोन का उपयोग हो रहा है। ड्रोन तकनीक जीपीएस और ऑनबोर्ड सेंसर के साथ मिलकर काम करती है। ड्रोन का नाम सुनते ही मन में जो छवि सबसे पहले उभरती है वह है पाकिस्तान अफगानिस्तान सीमा पर आतंकियों के सफाई के लिए उनके ठिकानों पर की जाने वाली अमेरिकी ड्रोन बमबारी। इसने आम भारतवासी का परिचय ड्रोन से कराया। इसे अमेरिकी प्रीडेटर ड्रोन की तर्ज पर सैन्य निगरानी एवं टोह लेने के उद्देश्य से विकसित किया जा रहा है। वर्तमान युग को ड्रोन युग कहा जाए तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि ऐसा कोई क्षेत्र नहीं बचा है जिसमें इनका उपयोग नहीं किया जा रहा हो। ड्रोन निकट भविष्य में भारत को आत्मनिर्भर बनाने में बहुत आगे लेकर जाएगा। ड्रोन क्रांति की चिंगारी सबसे पहले हमारे किसानों और गांव के लोगों ने पूरे देश में लगाई है। आने वाले समय में जिंदगी के हर क्षेत्र में इसका प्रयोग देखने को मिलेगा। खेतों में कीटनाशक दवाओं का छिड़काव हो, डोर टू डोर डिलीवरी हो, फिल्मी शूटिंग या फोटोग्राफी हो, क्विक अर्जेंट सप्लाई करनी हो, मिलिट्री व पुलिस सर्विलांस हो। अभी हाल ही में सीरिया वार ड्रोन्स की वजह से जीती गई कहा जाता है। कश्मीर में आतंकवाद समाप्त करने में ड्रोन्स का बहुत बड़ा रोल रहा है। निश्चय ही हम कह सकते हैं आने वाला समय में हमारी जिंदगी का हर पहलू टोटल इलेक्ट्रॉनिक द्वारा संचालित होगा। सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन रोमांचित होने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे जैसे मैन पावर का प्रयोग कम होगा, बेगारी और बढ़ेगी। ऑर्गेनिक खाद के प्रयोग का विनाशकारी प्रभाव हमने श्रीलंका में देखा है। ये हमारे लिए एक सबक हो सकता है। अब हमें ये मान लेना चाहिए कि विकास व विनाश एक ही सिक्के के दो पहलू है। सत्ताधारियों को दोनों में बैलेंस कर आगे बढ़ना है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाना ना भूलें।